दोनों कप्तान टॉस के लिए तैयार। हेड्स या टेल्स, ये कोई नहीं जानता। हेड्स के लिए गए हैं और ये हेड्स है। ये पहले गेंदबाजी करेंगे और शुरुआत में ही विकेट्स ले। चलिए अब लेग स्पिनर आ रहे हैं गेंदबाजी के लिए। विकेट के लिए बेकरार और यहाँ फील्डिंग में कुछ परिवर्तन। हल्के हाथों से ऑन साइड पर खेला और बिल्कुल आराम। बिजली की तरह दौड़े और बाउंड्री से थोड़ा पहले रोका। अच्छी गेंद, कोई रन नहीं इस बॉल पर। इस नए फील्डिंग सेटअप के साथ देखते हैं कुछ क्या नया सामने आता है। ओ, ये काफ़ी खतरनाक हो सकता है बल्लेबाज के लिए। बेल्स उड़ा चुके हैं कीपर। अब तीसरे अंपायर के हाथ में है ये निर्णय। जरा देखिए इन हाथों को, क्या फुर्ती से स्टंपिंग की है कीपर ने। शुरुआती कामयाबी में फील्डिंग यूनिट ने काफ़ी मदद की। बैटिंग ऑर्डर में एक बड़ी फेरबदल, लगता है अनुभवी बल्लेबाजों को अंत तक बचाना चाहते हैं। गेंदबाज ने साइड चेंज करने का फैसला लिया है। यह है इनका सर्वोत्तम शॉट, स्क्वायर कट, बढ़िया कदमों का इस्तेमाल। इस अविश्वसनीय फील्डिंग से दर्शक पागल हुए जा रहे हैं। गुलेल की भांति बॉल फेंकी सीधा क्रीज पर, अच्छा थ्रो। और ये चार रन, सुंदर शॉट, कदमों का सही इस्तेमाल। इन रनों के साथ बल्लेबाज का खाता खुला। नासा के रॉकेट के साथ गेंद भी चली अंतरिक्ष में, छह रन और मिलेंगे।
फील्डर का बहुत अच्छा प्रयास, मगर बॉल को फिर भी नहीं रोक पाए। चार रन के साथ ही ओवर समाप्त हुआ। स्पिन का समय आक्रमण के लिए आ रहे हैं ऑफ़ स्पिनर। बल्लेबाज तैयार, जबकि यहाँ फील्डिंग में कुछ और परिवर्तन। बल्लेबाज को एक एक रन के लिए अच्छी खासी लड़ाई करनी पड़ रही है। बेहतरीन प्रदर्शन फील्डर्स द्वारा। तेज़ी से बॉल के पीछे भाग रहे हैं और बॉल को लौटाए। बाजुओं में दम है, फिर काहे का गम है, क्या थ्रो फेंका है। तेज़ी से दो रन पूरे किए बल्लेबाज ने। मानो गेंदबाज के चेहरे से सारी खुशी छीन ली। दो रन के साथ बल्लेबाजी टीम ने शुरुआत करी। बल्लेबाज का परफेक्ट ड्राइव। बैटिंग टीम का प्रेशर निरंतर बढ़ता हुआ। टेक्स्ट बुक कवर ड्राइव। आहा, मज़ा आ गया। चार रन के साथ ही ओवर समाप्त हुआ। लेग स्पिनर आ रहे हैं गेंदबाजी के लिए। टेक्स्ट बुक ड्राइव रॉकेट की तरह गया एक्स्ट्रा कवर की ओर। बॉल की गति को कम किया इस शानदार डाइव से। ज़बरदस्त फील्डिंग और साथ ही एक परफेक्ट थ्रो सीधा स्टंप्स के पास।
भंग हुई तूफ़ान से पहले की शांति इस ज़बरदस्त छक्के के साथ। ओ, खतरनाक गेंद थी, जाने दिया इसे। हल्के हाथों से ऑन साइड पर खेला और बिल्कुल आराम से। इस गेंद को ना खेलना ही बेहतर समझा, एक अच्छा निर्णय बल्लेबाज का। ओवर के अंतिम गेंद पर भी बल्लेबाज के लिए कोई मौका नहीं, डॉट बॉल। लगता है लेग साइड पर आक्रमण जारी रहेगा एक और स्पेल के लिए। तेज़ी से बॉल के पीछे भाग रहे हैं और बॉल को लौटाया। ज़बरदस्त फील्डिंग और साथ ही एक परफेक्ट थ्रो सीधा स्टंप्स के पास। दो रन और जोड़ दीजिए और और अंत में एक आसान से कैच के साथ आउट। यहाँ छक्कों की बरसात हो रही है। लगता है गेंद मैदान के बाहर जा रही है। फील्डर्स का पूरी तरह से वर्चस्व, कुछ नहीं मिलने वाला भाई।
विकेट मिलने का मौका। दो से बेहतर चार, बेहतरीन शॉट। अपनी ताकत का प्रदर्शन किया इस धमाकेदार शॉट से, उठा दिया चार रन के लिए। ये क्या जा रहा है, यूएफओ? नहीं भैया, गेंद जा रही है छह रन के लिए दर्शक दीर्घा में। ऑन साइड पर फ्लिक किया इस बार कुछ और रनों के लिए। डाइव लगाई और करी कमाई, बाउंड्री नहीं मिल पाई।
लेग साइड रीजन की तरफ स्क्वायर खेला मगर कोई रन नहीं।
ओ, क्या गेंद थी। ज़बरदस्त फील्डिंग और साथ ही एक परफेक्ट थ्रो सीधा स्टंप्स के पास। एक बार फिर बहुत अच्छी लाइन और लेंथ, कोई रन नहीं। और ये हुक शॉट के लिए गए और कमाल की टाइमिंग। चेस शुरू हुई और संभाल स्पिन का समय आक्रमण के लिए आ रहे हैं ऑफ़ स्पिनर। और गेंद गई चार रन के लिए। लगता है गेंदबाज को कुछ संदेश देना चाहते हैं। पहली गेंद पे ही चौका। दो की बनती है जोड़ी और तीन की हैट्रिक। क्या ये कर पाएँगे? गेंद की पिच पर आए और उड़ा दिया ऑन साइड की तरफ़। काफ़ी खराब स्पेल जाता हुआ। इनको गेम में वापस आना चाहिए और कुछ विकेट्स लेने का प्रयास करना चाहिए।
चली चली रे गेंद मेरी चली रे और लगा टनाटन छक्का। गेंदबाज द्वारा दुर्भाग्यपूर्ण गलती। अंपायर ने बैटिंग टीम के लिए नो इस स्पेल में अपनी लाइन और लेंथ पर नियंत्रण नहीं रख पा रहे हैं। और गेंद गई हवाई यात्रा पर बिना टिकट, छह रन और मिलेंगे। गेंदबाज की अंतिम गेंद को मिला बल्ले का रिटर्न गिफ्ट चौके के साथ। एक महँगा ओवर जिसकी भरपाई करने के लिए गेंदबाजी टीम को अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ेगी। दोनों बल्लेबाज इस पारी में एक दूसरे को पूरा सहयोग देते हुए। इनकी गेंदबाजी में थोड़ा परिवर्तन है। क्या ये कुछ स्पीड अर्जित कर पाएँगे? गेंदबाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर। और ये बहुत बढ़िया रनिंग बिटवीन द ज़बरदस्त फील्डिंग और साथ ही एक परफेक्ट थ्रो सीधा स्टंप्स के पास। बल्लेबाज का खाता खुला इस सिंगल के साथ। गेंद हवा में और एक सुरक्षित हाथों ने गेंद को लपक लिया। कहानी खत्म। इससे ज़्यादा आलिशान नहीं हो सकता। क्या ये तीन बाउंड्रीज एक साथ लगा पाएँगे?
गजब की डाइव लगाई फील्डर ने, लेकिन अफसोस आज कोई चौका या रन रुक नहीं रहे हैं। एक और चौका, गेंदबाज ने अपने सारे हथियार आजमा लिए हैं, लेकिन कुछ काम नहीं कर रहा। बहुत सुंदर स्वीप, गेंद फ़ील्ड को चीरते हुए निकल गई और लगता है अब इसे रोकना असंभव। चौके के साथ उन्होंने 50 रन का आंकड़ा पार किया, एक बढ़िया पारी। गेंदबाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर। आगे बढ़े और उठा दिया ऑन साइड की तरफ़। सूखे को मिली बरसात इस ताजगी भरे चौके के साथ। गेंद की तो ऐसी की तैसी करके रख दी, उठा दिया मैदान के ऊपर से चार रन के लिए। अच्छा लगता है इन दोनों को क्रीज के छोर पर देखते हुए। हमेशा भरपूर मनोरंजन देने के लिए तैयार हैं और बाउंड्री के साथ समाप्त की ये पारी।
एक शानदार फतेह और इन विजेताओं के तरकश में जीत का एक और तीर आता हुआ। भाई क्या उम्दा प्रदर्शन किया है बैट से और इस man of the match award पाने के सही हकदार।